नमस्कार दिव्य सज्जनों, स्वागत आप सभी का फिर से। आ जाओ, Receivables को कंटिन्यू करेंगे और हम समझेंगे कि भाई ये Irrecoverable Debts क्या होता है। मतलब आ जाओ देख, Irrecoverable डेट के पहले भी कुछ एक दो बातें वो समझ लेते हैं, ठीक है। मान लीजिए भाई, जैसे हमने पिछले वीडियो में डिस्कस किया कि there is something called credit risk. आपका जो भी रिसीवेबल है उससे आपको पैसे नहीं मिलने वाले, इसके थोड़े बहुत चांसेस है, थोड़े बहुत या बहुत चांसेस है, जो भी चांसेस है कि आपको पैसे वापस नको, ठीक है। तो इसमें दो बातें हो चलती है। पहला कि एक तो बहुत ही हाई सर्टेनिटी है कि नहीं मिलने वाले, मतलब मान लीजिए आपका कोई कस्टमर था, आपने उसे क्रेडिट सेल की, दो दिन बाद अखबार में एक खबर छपी कि यह आदमी फरार हो चुका है, पुलिस इसे ढूंढ रही है, किसी को पता नहीं है कहां चले गए। ये आपका कस्टमर था, इसने आपसे क्रेडिट सेल कर लिया, एक लाख दो लाख जितने की भी कर लिया, अब आप इसको, आपको इससे पैसे नहीं मिलने वाले, है ना। तो ऐसी चीजों को कहते हैं Irrecoverable डेट। मैं यहां लिख दूं, क्या हो गया, Receivables में आज हम दो टाइप की बातें करेंगे। Irrecoverable डेट मैंने आपको समझा दिया, Irrecoverable, इसको मुझे, अगर मुझे समराइज करना है तो मैं कह सकता हूं highly, highly uncertain about recovery, मतलब आपको आपके पैसे मिलेंगे उसके बारे में बहुत हाई अनसर्टनटी है। लग तो यही रहा है कि अब कुछ नहीं मिलेगा, ऊपर वाले का आशीर्वाद रहा तो शायद मिल जाए, तो वो भी आगे पढ़ लेंगे क्या होता है उस केस में। पर अभी हम पढ़ने जा रहे हैं कि रिसीवेबल में भी अगर क्रेडिट रिस्क की मैं बात करूं, रिसीवेबल में भी हम रिस्क की बात कर रहे हैं, ठीक है, रिस्क की। तो एक तो हो गए हमारे Irrecoverable वाले बंदे, ठीक है। दूसरे होते हैं जो Irrecoverable नहीं है, पर हाँ there can be a probability, there can be a possibility कि इनसे पैसे ना मिले। ये अभी तक कोई ऐसा कोई केस हुआ नहीं है। देखिए बात समझिए, इसमें ना आपको कुछ अखबार में कुछ दिख गया है या पता चल गया कि कोई कंगाल हो चुका है, कोई पागल हो चुका है, अब इससे पैसे नहीं मिलेंगे, है ना, तो वैसे टाइप की बातें हो गई, ठीक है। या बहुत हाई अनसर्टेनिटी है, मतलब आपने इसे तीस दिन का क्रेडिट पीरियड दिया था, ये नब्बे दिन तक वापस ही नहीं आया, कोई कॉल नहीं जम रहे, इसने जो अपना एड्रेस बताया था गलत बताया था, तो इससे इंडिकेटर मिल गया कि अब तो इससे पैसे वापस नहीं मिलने वाले। तो ये Irrecoverable वाले जो होते हैं ना, ये कहीं ना कहीं प्रोवन टाइप कर होते हैं कि हाँ भाई इससे पैसे अब नहीं मिलने वाले हैं, भूल जाओ, ठीक है, हम ये बातें कर रहे हैं। पर एक होते हैं जहां पर आप सिर्फ अलाउंस बना रहे हो, एक होता है जहां पर आप सिर्फ अलाउंस बना रहे हो आपके पास्ट हिस्ट्री को देखकर, मतलब यहां पर किसी स्पेसिफिक कस्टमर की बात नहीं हो रही, पास्ट हिस्ट्री आप अपनी देख रहे हो कि अगर मैं सौ रुपए का सेल करता हूं ना तो पांच का तो नुकसान हो ही जाता है, है ना, हो ही जाता है। कभी इस कस्टमर से होता है, कभी उससे होता है, कभी उससे होता है, कभी नए वाले से, कभी पुराने वाले से, पर हां मुझे पांच का नुकसान हो ही जाता है। This is based on past judgement और समथिंग समथिंग कुछ ये जजमेंटल है, ये कुछ प्रोवन बात नहीं है, ये किसी कस्टमर की हम स्पेसिफिकली बात नहीं कर रहे। तो आप क्या करते हो, आप अपनी balance sheet डेट पर ना कुछ अलाउंस बनाकर रख लेते हो। अलाउंस मतलब बेसिकली प्रोविजन, आपने पढ़ा होगा, जो कॉमर्स वाले बच्चे हैं वो पढ़ कर आए हैं, प्रोविजन फॉर बैड डेट्स, ये वही है, provision for bad and doubtful debts, है ना, पढ़ गया था हम बारहवीं में, तो उसका नाम अब बदल गया, उसका नाम हो गया allowance, allowance for irrecoverable debt. पर हां, जैसा मैंने कहा कि neither this is related to any specific customer, ना ये कुछ प्रोवन बात हो रही है, कुछ नहीं, ये एक असेसमेंट चल रहा है अभी तो, ठीक है, असेसमेंट चल रहा है, आपका अंदाजा है भाई, वरना तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। आप बस खुद से इस, ये, ये किस कॉन्सेप्ट के अंदर आता है मैं आपको बताऊं, प्रूडेंस। प्रूडेंस, प्रूडेंस में हमने पढ़ा था कि भाई अगर आपको थोड़ा सा भी एक हिंट मिल जाती है कि इससे या इन सारे कस्टमर से क्यूमुलेटिवली इतना पैसा मुझे कम मिलने वाला है, तो आप उसे रिकॉर्ड कर लीजिए, है ना, वही प्रूडेंस है। थोड़ा सा पेसिमिस्टिक अप्रोच होता है प्रूडेंस में। तो जैसे ही आपको लगता है कि हाँ मेरा नुकसान होने वाला है, तुरंत रिकॉर्ड कर दो। जैसे ही आपको लगता है कि इनकम होने वाली है, रिकॉर्ड मत करो, हो गई तो अच्छी बात है, प्रॉब्लम क्या है, इनकम होगी तब होगी, तब करेंगे ना रिकॉर्ड। पर अगर नुकसान के बारे में आपको थोड़ा सा भी हिंट लगता है तो आप वो रिकॉर्ड कर लीजिए, है ना, उसका अलाउंस बना लीजिए। प्रोविजन ये जो वर्ड है ये आप थोड़ा सा अगर भूल जाएं तो आपको आसानी होगी, क्योंकि आप वर्ड आपको जो फॉलो करना है वो है अलाउंस, ठीक है, अलाउंस फॉर Irrecoverable Debt. इस वीडियो, चलो ब्रीफ तो मैंने बता दिया, पर इस वीडियो में हमें पढ़ना है ये, ये वाला हम बाद में कंटिन्यू करेंगे, इस वीडियो में हमें पढ़ना है ये Irrecoverable Debt. देखिए Irrecoverable Debt क्या होता है कि प्रूव हो चुका है कहीं ना कहीं से कि भाई इससे पैसे नहीं मिलने वाले, ठीक है। तो आपको दो चीजें इंपैक्ट करती है। पहला, इनकम कम हो गई, एम ठीक नहीं लिखा मैंने, इनकम कम हो गई और एसेट भी कम हो गया। सर एसेट, हाँ रिसीवेबल एसेट था ना भैया, करंट एसेट, आपकी balance sheet पर करंट एसेट था आपका रिसीवेबल, वो भी अब नहीं रहा, नहीं रहा, कोई नहीं रहा। इनकम पीएनएल में क्रेडिट बैलेंस, हम सेल बुक कर चुके हैं इसकी, पीएनएल में क्रेडिट बैलेंस और ये balance sheet में डेबिट बैलेंस, ठीक है। एसेट करना है कम, इनकम भी करनी है कम। आ जाओ, इनकम को अगर कम करना है तो पीएनएल में कर देंगे डेबिट, क्योंकि ये क्रेडिट हो रखा था, हम कर देंगे डेबिट। तो हम यहां पर इसका नाम दे देते हैं, हम्म, Irrecoverable Debt कर लो यार, क्या बड़ी बात है, Irrecoverable debt debit whatever amount to to देखिए balance sheet में से एसेट कम करना है। कौन सा एसेट था भाई ये? रिसीवेबल था। अब वो रिसीवेबल बचा ही नहीं, आपको लग रहा है अब उससे पैसे ही नहीं मिलेंगे, तो उस रिसीवेबल को हमारी बुक्स ऑफ अकाउंट्स में रख के क्या फायदा, हटाओ उसे। टू रिसीवेबल, वो प्रॉपर वो जो बंदा था जिससे आपको पैसे नहीं मिलने वाले, रिसीवेबल अकाउंट क्रेडिट। ये इस पूरे प्रोसेस को हम कहते हैं राइट ऑफ। इस पूरे प्रोसेस को हम कहते हैं राइट ऑफ। आपने रिसीवेबल को अपनी बुक्स ऑफ अकाउंट से राइट ऑफ कर दिया, ठीक है। तो मेरे, मेरे ख्याल से बस ये, ये एंट्री बस इंपॉर्टेंट है। अगर आपको ये एंट्री समझ जाती है तो आपको क्वेश्चन समझने में कोई दिक्कत नहीं होगी। एक ऐसी बेस क्वेश्चन कुछ ले लेते हैं कि भाई 31 दिसंबर 2022 को आपकी बुक्स में टोटल Receivables नजर आ रहे हैं 2 लाख रुपए के। वैसे तो डॉलर लेना चाहिए था पर 2 लाख कर लेते हैं, ठीक है। एक बंदा था पप्पू, पप्पू हो गया फरार, पप्पू हो गया फरार, पप्पू से लेने थे 10,000 है। और एक था चंपू, एक था चंपू, चंपू हो गया कंगाल, चंपू से लेने थे 20,000, सही है। तो पप्पू और चंपू हो चुके हैं इरिकवरेबल टाइप के बंदे, इन्हें हमें रिसीवेबल में से एक्सक्लूड करना पड़ेगा, मतलब रिसीवेबल हम क्रेडिट कर लेंगे। तो आपको इस प्रकार का क्वेश्चन वो एग्जाम में पूछ सकता है ऑब्जेक्टिव टाइप में कि what will be the year end balance of receivable on the face of balance sheet, what will be year end balance of receivable on the balance sheet, कितना रहेगा। ये दो आप उड़ा दोगे, मतलब क्रेडिट कर दोगे ना इन दोनों को, तो आपके यहाँ पे एंट्री क्या बनी, Irrecoverable debt account debit 30,000 to Pappu account 10,000 to Champu account 20,000। सही है, ये इसकी एंट्री हो गई। अब ये हमने कर दिए हैं क्रेडिट, आपका रिसीवेबल बैलेंस होता है डेबिट, मतलब 2 लाख में से ये 30,000 चले गए, बचे कितना बैलेंस, बैलेंस कितना बच गया 2 लाख माइनस ये ऊपर के 30,000। इजी है, बस यही है। मतलब इस पूरे, अ, पूरे जंजाल में आपको याद रखना है कि भाई इरिकवरेबल डेट क्या होता है, ये राइट ऑफ का मतलब क्या होता है, ये एंट्री ध्यान रखनी है बस। बाकी ऐसे टाइप का कुछ आपको क्वेश्चन आएगा तो आपके ऑप्शन में 3-4 ऑप्शन दिए होंगे, 2 लाख, 1.5 लाख, 10 लाख, जो भी। ये 170 वाला आप टिक करें और पाए पूरे मार्क्स, ठीक है। अगले वीडियो में पढ़ते हैं कि, अ, पढ़ते हैं ना, कुछ पढ़ लेंगे, ठीक है। See you in the next video.